गुड मॉर्निंग, मैं सज्जाद अंसारी डी एक्शन बाबा चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आज मैं एक न्यू विषय लेकर आया हूं, सुनिए। देखिए, आजकल घर घर में लोग अपने बेटा बेटी के शादी के लिए बहुत परेशान रहते हैं, क्योंकि ये शादी नहीं बल्कि बहुत बड़ी एक तरह के वो अपने आप को बोझ समझते हैं। जिसकी, जिस बच्चे, जिसके घर में लड़के लड़कियों अगर वो टोटल बच्चों की शादी हो जाए तो वो अपने आप को इतना हल्का फील महसूस करता है, इतना अच्छा लगता है उनको कि बहुत बड़ा टेंशन दूर हो गया। क्यों टेंशन हुआ? क्योंकि इसने अपनी मर्ज़ी से रस्म रिवाज बना लिए, अपनी मर्ज़ी से ऐसे ऐसे चाल चलन निकाल दिए शादी ब्याह में, जो कि बिल्कुल सिंपल सा शादी था, आज बहुत भारी कर दिए। आधी उम्र निकल जाती है शादी ब्याह के इंतज़ाम में, यहाँ तक कि घर बेचना पड़ जाता है, यहाँ तक कि लोग गिरवी रखते हैं जेवरों को, ब्याज पे इंटरेस्ट लेते हैं और नहीं दे पाते, आत्महत्या कर लेते हैं। बताइए कितनी बड़ी प्रॉब्लम है शादी। और आजकल बिरादरी में कुछ लोग कहते हैं कि बिरादरी ही में शादी करें और कुछ लोग कहते हैं कहीं भी कर लें। जो वो इंसान है जो समझता है कि ये भी इंसान वो भी इंसान है, सब एक ही माँ बाप के औलाद हैं, आदम और हवा अलैहिस्सलाम, तो वो ये नहीं देखते बिरादरी कौन सी है। जो ये समझता है कि हमारे अपनी ही बिरादरी में हो, किसी और ना में ना हो, तो समझ लो कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात पर वो अमल नहीं करते, मोहब्बत नहीं करते। क्योंकि अगर आपको अल्लाह से मोहब्बत है तो आप अपने प्यारे हबीब से मोहब्बत करो, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल। इसलिए जात बिरादरी ना देखें, मुस्लिम है तो मुस्लिम हो। और हिंदू भाइयों से गुजारिश करूँगा वो लोग भी अपनी इस बुराइयों को दूर करें। और एक रिश्ते की मैं बात करता हूँ और मैं आए दिन रिश्तों के बारे में लोगों से बताता रहता हूँ। अगर आपके सामने भी अगर ऐसी प्रॉब्लम है जिसके रिश्ते ढूंढ रहे हैं, परेशान हैं, शादी तलाकशुदा हो, बेवा हो, चाहे कुंवारे लड़के लड़कियाँ हो, मैं बिल्कुल फ्री में करता हूँ। आप यूट्यूब से देखिए, अब मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कीजिए, उसका बायोडाटा पूरा भेजिए। उसके बाद आप ये भी लिखिए साथ में कि मुझे इस बिरादरी ही में रिश्ते चाहिए।
तो मैं उसी बिरादरी में तलाश करूँगा। बेहतर यह है कि ये ना लिखकर आप कह दीजिए कि किसी भी बिरादरी में चलेगा, मगर लड़का शरीफ हो, शराब ना पीता हो, कोई बुरी आदत ना हो, चोर डकैत ना हो, काम काज वाला बंदा हो, नौकरी पेशा वाला हो, ये देखना चाहिए। बिरादरी नहीं देखनी चाहिए। बिरादरी तो हमारा एक ही है, इंसानियत। तो आज मैं एक रिश्ते के बारे में बोल रहा हूँ। देखिए, नाम उसका ए से शुरू होता है और ये गुप्ता है। उम्र उनतीस साल है, पीछे यूपी काशगंज का है, लंबाई चार फुट है, रंग गोरा है और बिरादरी इसका बनिया है। और इसका कहना है कि सिर्फ़ दो बिरादरी छोड़ के किसी भी बिरादरी में शादी कर सकता हूँ, एक इस्लाम और एक दूसरा दूसरा जो लोग सबसे नीचे समझते हैं मतलब जमादार, इन दो के छोड़ के किसी बिरादरी में शादी कर सकते हैं। और पढ़ा लिखा बिल्कुल ना के बराबर है और जॉब करता है कॉफ़ी शॉप में। और ये कहीं भी रिश्ता कर सकता है, दिल्ली में रहता ही है। उसका पिन कोड नंबर है ग्यारह ज़ीरो ज़ीरो बासठ। जिस किसी को अगर इस तरीके का रिश्ता चाहिए तो बिल्कुल आप फ़ौरन फ़ोन कीजिए मेरे इस फ़ोन नंबर पे nine eight seven one two nine one five two six. इसके अलावा एक नोएडा से भी आया एक लड़का है, उनको लड़की चाहिए। और चार पांच जगह के हमारे पास रिश्ते हैं, किसी को लड़का किसी को लड़की चाहिए। एक खानपुर से भी हैं, मुस्लिम लड़का है, उनको लड़की चाहिए और वो सैफ़ी हैं और वो ये भी कहते हैं किसी भी बिरादरी में शादी कर सकता हूँ। इस तरीके से हमारे पास बहुत सारे रिश्ते हैं, दस बारह लड़कियाँ हैं, दस बारह लड़के हैं। और अगर आप लोगों में से किसी को भी कोई परेशान हो इस तरीके से तो आप मुझे फ़ौरन फ़ोन करके मालूम कर सकते हैं। और तमाम जितने रिश्ते लगाने वाले से मैं गुजारिश करूँगा कि ये हमारा गैनोजी साबुन लगा के रात में सो जाए कीजिए और सुबह फिर इसी साबुन धो लीजिए तो चेहरा उसका चमकदार होगा। उसके बाद जो भी रिश्ते आएंगे फ़ौरन सेलेक्ट कर लेंगे, देख लेंगे, क्योंकि आजकल चेहरे को भी देखते हैं, बाकी चीज़ नहीं देखते। चेहरे में कील मुहासे इतने हो रखे हैं लोगों के, क्रीम श्रीम लगा लगा के चेहरे को बदरंग कर रखा है, तो रिश्ते कहाँ से आपके सेलेक्ट होंगे। इसलिए साबुन लगा कीजिए, मेरे को फ़ोन कीजिए, मैं बताऊंगा। साथ में लड़कियों के लड़कों के दो चीज़ें देखनी चाहिए। पहले मुंह से देखिए बदबू आती है या नहीं। किसी औरत को भेज के उनसे नज़दीक में जाके बात कीजिए, अगर मुंह से बदबू आ रही है और पैरों के नीचे यानी तलवे में देखिए गंदगी है या नहीं। अगर ये दो गंदी हैं तो भाई उनसे रिश्ता मत करो, क्योंकि वो गंद पसंद है।
ऐसे लोगों के मशवरा दूँगा कि आप टूथपेस्ट, हमारा गैनोजी टूथपेस्ट लगाइए, रात को इतना सा लेके मटर के बराबर दांतों में मसूड़े में सब मसाज करके सो जाइए, कुल्ला मत कीजिए। दांतों की गंदगी धीरे धीरे ख़त्म हो जाएँगी, पैरिया उरिया सब ख़त्म, जिससे कि आपके रिश्ते जल्दी लग जाए। और इसे थोड़ा खा भी लिया कीजिए ताकि अंदर से भी आंतों की सफाई हो, आंतों के अंदर से भी गंदगी ऊपर ना आए तो हवा के ज़रिए निकल जाए। और साथ में हमारा ये spirulina है, इस spirulina को हफ्ते में दो कैप्सूल पानी में मिला के चेहरे में लगा के छोड़ दिया कीजिए ताकि स्किन को भी प्रोटीन विटामिन मिले, जिससे देख दूर से देखने वाले खींचा हुआ आ जाए, फ़ौरन सेलेक्ट कर दी, नहीं लड़की अच्छी है, सेल्स उनकी बिल्कुल सही है। और खाने, इसको खाइए भी, खाने से पूरा बॉडी नेचुरल तरीके से होगा, स्ट्रॉन्ग होगा, इससे भी शादी जल्दी आपके लग जाएंगे। और साथ में हमारे ये कॉफ़ी है, इस कॉफ़ी को पीने से दिमागी संतुलन सही रहता है। अगर कोई लड़का वाला या लड़की वाला देखने आ जाए तो बिल्कुल सुकून से उनसे बात करेंगे, आंखें छिपाएंगे नहीं, और सुकून से बात करने के बाद समझ जाता बंदा कि नहीं ये बंदा समझदार है, दिमागदार है। इसलिए इस कॉफ़ी को भी आप पीजिए। और ये लिंगजी कॉफ़ी है, मशरूम वाली है, देख रहे हैं ये मशरूम है, ये मशरूम के बहुत फ़ायदे हैं। हमारे डी एक्सन बाबा चैनल में देखिए मशरूम के क्या फ़ायदे हैं, डी एक्सन गैनोडर्मा ल्यूसिडम, उसमें देखिए। आज मैं आपको <clears throat> थोड़ा सा आपको इसके बारे में बताता हूँ, आप पढ़ सकते हैं spirulina के बारे में। एक यूट्यूब पर एक शख्स ने बोला था कि spirulina के कुछ फ़ायदे बताइए, तो मैं आपको spirulina के कुछ फ़ायदे बता रहा हूँ। डीएक्सन spirulina सर्वोत्तम पोषण देने वाले सस्ता व सुविधाजनक भोजन है जो समस्त परिवार के संपूर्ण स्वास्थ्य के लिए उपयुक्त है। डीएक्सन spirulina क्षारीय आहार होने के कारण अम्लीय शरीर को क्षारीय परिस्थितियों में ढालकर शरीर को रोग मुक्त रखने में सहायक है। डीएक्सन spirulina रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाकर शरीर को बीमारियों से लड़ने की शक्ति प्रदान करता है। डीएक्सन spirulina बेहतर एंटीऑक्सीडेंट्स सुरक्षा देकर कैंसर एवं हृदय रोग के खतरे को कम करता है। डीएक्सन spirulina डाइजेस्टिव हेल्थ व लीवर फंक्शन को इम्प्रूव करता है, कब्ज को दूर करके पाचन तंत्र को मजबूत करता है। डीएक्सन spirulina प्रेग्नेंट महिलाओं और ब्रेस्ट फीडिंग यानी स्तनपान कराने वाली मर्द मदर्स एवं शिशुओं के लिए वरदान है। DXN spirulina zero cholesterol food होने के कारण स्लिमिंग में सहायक और वज़न कम करने में अति उपयोगी है। डीएक्सन spirulina स्टूडेंट्स की ब्रेन पावर बढ़ाकर मेमोरी को शार्प करता है, जिससे उनका एडेमे एकेडमिक स्कोर बढ़ जाता है। डीएक्सन spirulina स्पोर्ट्स पर्सन्स व बॉडी बिल्डर्स को एक्स्ट्रा न्यूट्रिशन प्रदान करके बॉडी बिल्डिंग में मदद करता है। डीएक्सन spirulina वृद्धावस्था में पोषक तत्वों की कमी को दूर करके शरीर में नवीन शक्ति का संचार करता है, नज़र को इम्प्रूव करता है। और spirulina में एक पालक से भी ज़्यादा कई गुना गाजर से, दूध से, एलोवेरा से और भी बहुत सारी चीज़ों से। इसमें चार्ट देख ही रहे हैं आप, ये जितने हैं सब इसके अंदर हैं। मतलब ये चीज़ इसके अंदर नहीं डाला गया है, इनके अंदर जो चीज़ें मिलती हैं वो टोटल इस कैप्सूल में है। और ये घास का बनता है, मतलब समुद्री घास होते हैं ये, और ये कोई मिला हुआ नहीं है, केमिकल नहीं है इसके अंदर, बिल्कुल नेचुरल है। आप इसको इस्तेमाल कीजिए, मंगाइए। मुझे उम्मीद है आपके बच्चों के रिश्ते भी जल्दी लगेंगे, हाइट भी बढ़ती है इससे। कोको जी spirulina जिस बच्चे की हाइट, जिस लड़की की हाइट ना बढ़ रही हो और रिश्ते ना आ रहा हो तो इसको खिलाइए। और एक दूसरा रास्ता है जो लोगों की नज़रें लग जाती हैं, जिससे कि आके देखकर चले जाते हैं, नज़ उसकी मतलब रिश्ते होता ही नहीं, फिट नहीं हो पाता। तो कुछ ऐसी भी हवा होती है जिसकी वजह से वो चले जाते हैं। तो उसका भी मेरे पास हल है। जिस किसी को कोई परेशान है कि हमारे लड़के रिश्ते नहीं लगते, मतलब आते देख के चले जाते हैं, तो उसका मैं दूसरा तरीका भी बताता हूँ। बिल्कुल फ्री का है, कोई खर्चा नहीं है। एक बार सिर्फ फ़ोन कीजिए, मैं तरीका बता दूँगा कि ऐसा करने से आपके बच्चे, बच्चों के रिश्ते जो फटाफट होंगे। बहुत सिंपल सा तरीका है। मेरा नाम सज्जाद अंसारी है। मेरा मोबाइल नंबर लिखिए nine eight seven one two nine one five two six, अट्ठानवे इकहत्तर उनतीस पंद्रह छब्बीस। इस डी डी एक्शन बाबा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए। एक हमारा दीन की रोशनी चैनल है, वहाँ भी बहुत सारे रिश्ते हैं। रिश्ते के लिए ख़ास करके दीन की रोशनी ही मैं डाला करता हूँ। वहाँ पे आपको बहुत सारे रिश्ते मिलेंगे लड़के लड़कियों के, वहाँ देख सकते हैं दीन की रोशनी, उसमें भी मेरा पिक लगा होगा, आप देख सकते हैं। Thank you इस वीडियो को सुनने और देखने के लिए।